हेलो दोस्तो स्वागत है आप सभी को दोस्तो आज मैं फिर से आप सभी के लिए एक बहुत ही इंपोर्टेंट वीडियो लेकर आया हूँ आज हम तूलना करेंगे ऐसे दो एर राइफल का इंडियन मेट पीसिटी एर राइफल है हर बार आप कंप्यूस होते हैं बाई करने मे कौन से आपके लिए बैस रहेगा तो मैं बात कर रहा हूँ पीक्स वान टुटी मिनिटोर और पीक्स 100 क्लासिक एर राइफल का आज हम बाड़ी की से इसका डिफ्रेंस जानेंगे हम कंप्यर करेंगे कौन से राइफल आपके लिए सही रहेगा और कौन से राइफल आपके क्लासिक आज हम दोनों का कंप्यर करेंगे और बहुत अच्छी तरह करेंगे मैं आन पर बताऊंगा कौन से राइफल आपके लिए बैस रहेगा तो चलिए दोस्तों हम सुरुआत इससे करते हैं यह दोस्तों फ्यकश 120 मिनिटर है इसका जो इस्टॉक का डिजाइण मॉडल है इसे हम वूलफाब बोलते हैं ऐसे बहुत सार। मोडल होता है वुलफण होता है जैसे कि यह इसका जू मोडल है यह सक्लासिक है और समी मोड़फ होता है ट्राफ होता है विल वे बहुत सारज मॉडल से र Knock ह में और आपको मैगजिन भी मेगजीन दोस्तों। दोस्तों कैंबड़ सके बनाया हुआ दोस्तों आप 860 feet per second speed में सोच करता है यानि कि इसका जो velocity है वो 860 fps है और इसका बेरल का लैंट है यह 460 mm overall length है करीब 552 mm और जो इसका टैंक है यह यह वालत जो आप देख सकते है यह 180 cc का है और दोस्तों आप देख सकते हैं यहाप इसका लंबाई बहुत ही कंपोड है आपको इस तरह एमिंगर करके शोट करने में बहुत कंपोड होगा कापी है देखिए आप एक हाथ से उटा सकते हैं और यह आपको इस तरह एम करने में भी कोई डिक्कत नहीं होगा कापी हैं दोस्तों इस मोडल को बोला जाता है बुलफब और दोस्तों यह आप देख सकते हैं इसका जो स्टोग मोडल है इससे बोलता है क्लासिक जैसे मैंने बताया बहुत सारा मोडल होता है इसका मेकनिजम भी आप देख सकते यह देखिए दोनों ही दिफ्रेंस क्या है जो में डिफ्रेंस है इसका बैरल में है इसका बैरल का लंबाई ज्यादा है क्लासिक का बैरल का लंबाई ज्यादा है यह 500 mm बैरल है और यह इसका जो barrel का length है न यह 460 mm barrel है और आप suppressor देख सकते हैं suppression में भी इसका लंबाई ज़्यादा है ज़्यादा quiet होता है इसका suppressor उतना quiet नहीं है इसका साथ compare करेंगे तो और दोस्तों इसका जो cylinder है इसका size भी ak है इसका size 180cc है और company claim करता है कि यह 850 feet per second speed में शोट करता है यानि कि इसका velocity है 850 fps तो मैंने अभी तक test नहीं की है chronograph test नहीं की है तो मैं बोल नहीं सकता conserve ज्यादा speed में शोट करता है जिसका energy ज्यादा है लेकिन company जैसे claim करता है PX 120 का 860 fps है और PX 100 X3 classic का 850 fps है और दोस्तों इसमें जिस तरह magazines आता है जिस तरह single shot tray आता है बिल्कुल बराबर जिस तरह PX 120 में आता है ऐसे ही है और कुछ इसमें difference नहीं है और जैसे मैंने बताया दोनों non regulated 55 air rifle है तो दोस्तों मैं एक्सिस बताना चाहूंगा चोइस आपका उपर होता है आपको अगर classic air rifles ज्यादा पसंद है तो आप बिल्कुल classic air rifles पर जा सकते है यानि PX 100 X3 पर जा सकता है और आपको wolf up ज्यादा comfort ज्यादा handy sword air rifle चाहिए तो आप बिल्कुल इसमें जा सकते है बुल्फाप PX 120 मिनुटर में जा सकते हैं दोस्तों अपना अपना चोईस होता है आपको बुल्फाप पसंद है या classic पसंद है दोनों ही प्रिश्वल केंपेनी के एर राइफल है इसमें कोई आपको दिक्कत होने वाला नहीं बहुत अच्य केंपेनी है आपको पता है यह अच्छा रहेगा वह मैंने फ्रैक्टिकली की है मेरा पास FX इंपेक्ट M3 है मैं 500 600 700 अमें बैरल यूस करता हूं तो मुझे अच्छी तरह पता है कि कौन से बैरल में ज्यादा मिलता है मुझे अच्छी तरह पता है मैंने एक ही सेटिंग पर ट्राइक किया सबको जैसे मैंने बोला कि जिसका लंबा बैरल है वह ज्यादा अच्छा एक्सपीरेंस करना चाहता है तो आप बिल्कुल प्यक्स एक्सरी क्लासिक पर जा सकते हैं इसका बैरल तोला लंबा है इसका बैरल का लंबाई तोरह चोटा है यह 460 mm का है अगर एक ही सेटिंग पर हम सोट करेंगे ना तो आपको फर्क नजर आएगा तो दोस्तों इसमें कोई कंप्यूस होने का बात नहीं है आप किसी पर भी जा सकता है कोई भी एर राइफल बाइकर सकते दोनों में प्लिए वां ट्विंटी मिनोटर और प्लिए एक एक रीक्लासिक आच विए आपका उपर डिफेंट होता है मैंने बता दिया आपको स्पेसिटिविकेशन इसका इसमें उतना अंतर नहीं है बस एक है क्लासिक मोडल में और एक है इसमें आपको कन्फ्यूस होने का कोई बात नहीं बनता होता है तो इसमें बैरल का लंबाई का दिप्राने और कि आजयसे कंपेनी बोलता है कि इसमें ये 860fps में करता है और क्लासिक में 850 fps में सोट करता है तो इसमें कोई कंफ्यूस होने का बात नहीं आप बिल्कुल दोनों में से किसी एर राइफल को बाय कर सकते हैं अगर आपका चोईस कंपैक हैंडी और बुलपाफ है तो आप बिल्कुल इस पर जा सकता है या फिर आपको क्लासिक एर राइफल परसंट है तो आप बिल्कुल X3, PX100, X3 Classic पर जा सकते हैं तो दोस्तों बस इतना ही आज का मेरा वीडियो आपका जो कंफ्यूजन है वो दूर हो गया होगा आप दोनों में से कहीं पर भी जा सकता है ऐसे बात नहीं कि PX120 आपके लिए बैतर होगा या PX100 X3 Classic आपके लिए बैतर होग तो बिल्कुल आपको अगर एक लोंगेंज करना है तो आप 500 mm वाला PX100 X3 Classic पर जा सकते हैं या फिर आपको हैंडी कंफैक और एक लाइट वैट एर राइफल चाहिए तो आप बिल्कुल इस पर जा सकते हैं दोनों ही लाइट हुए थे दोनों का वैट बराबर है 2.8 kg 2.8 kg इसमने का कोई बात नहीं तो चले दोस्तो हम मिलते हैं बहुत जबते के लिए इसी तरह बने रहे नहीं मेरा चैनल को सब्सक्राइब कि जिए आपना दोस्तों कंशा शेर की जिए और इसी तरह मुझे देर शारा पेयर देते रहे हैं थैंक्यू सो मच